सो, नमस्ते दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत वेलकम करता हूँ आप सभी को अपने चैनल पर, जहाँ पर मैं आपको सिखाता हूँ blender बहुत ईजी वे में। लास्ट वीडियो में हमने इस हमारे सीन को कुछ इतना बना लिया था, मैंने कह दिया था कि हमारी जो मॉडलिंग का काम वो कंप्लीट हो चुका है। आज हम करेंगे इसकी टेक्सचरिंग एंड देन इस सीरीज़ को ख़त्म करेंगे एंड देन कुछ नया सीखेंगे। तो चलो दोस्तों, बिना देरी के आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसमें जो कुछ टेक्सचर डालने वाला हूँ ये सब मैंने ऑनलाइन फ्री में डाउनलोड किए हैं, सो वो सब भी आपको मिल जाएंगे, आप ऑनलाइन ढूंढेंगे तो। कंक्रीट का टेक्सचर डालेंगे, कुछ कुछ वुड टेक वुड का टेक्सचर डालेंगे एंड बाकी कुछ तो हम नॉर्मल मटेरियल्स के साथ जाएंगे। तो पहले जो कुछ हम नॉर्मल मटेरियल्स के साथ जाने वाले हैं उन सबको पहले टेक्सचर कर लेते हैं एंड देन जो मटेरियल हमको अलग से लाने पड़ेंगे एंड अपलोड करने पड़ेंगे यहाँ पर, वो बाद में करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसे अपने इस जो हमने अलग से स्ट्रक्चर बनाया था इसे सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ से मैं लुक डाउन मोड में स्विच करूँगा एंड ये देख सकते हैं ऐसा कुछ दिख रहा है हमारे लुक डाउन मोड में। हमारे जो ट्रीज़ है वो बहुत अच्छे दिख रहे हैं। सो मैं इस स्ट्रक्चर को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पर अपने मटेरियल प्रीव्यू में आ जाता हूँ, यहाँ पर इस पर एक न्यू मटेरियल अप्लाई कर देता हूँ एंड यहाँ पर एक नया स्लॉट बना लेता हूँ जिसमें जिसमें मैं एक एक्स्ट्रा मटेरियल यूज़ करने वाला हूँ। इसके साथ मैं दो मटेरियल्स यूज़ करूँगा, पहला होगा कॉपर मटेरियल एंड दूसरा होगा डार्क मटेरियल। सो मैं पहले मटेरियल को कॉपर वाला जो होता है उसे कॉपर बनाते हैं। कॉपर बेसिकली थोड़ा सा ऑरेंज होगा एंड यहाँ से हम इसकी मेटेलिक जो स्ट्रेंथ वो बढ़ा देंगे एंड ये कुछ ऐसा दिख रहा है अभी। बाकी ये जब रेंडर करेंगे तो बहुत अच्छा दिखने वाला है। अ, मैं इसकी रफनेस थोड़ी सी बढ़ाऊँगा या फिर कम करता हूँ। आई थिंक मुझे मेटल का थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। सो मैंने इस सेटिंग्स कर दिया, आप देख सकते हैं मैंने कलर एक तो ऑरेंज सा हल्का सा कर दिया एंड यहाँ पर मेटल बढ़ा दिया एंड रफनेस थोड़ी सी कम कर दी। अब आगे क्या करेंगे, हम नेक्स्ट वाले मटेरियल को चूज़ करेंगे, न्यू इस पर क्रिएट करेंगे। अब एडिट मोड में आएंगे आप, फेस सिलेक्शन मोड में आइएगा। वैसे तो हमारे जी फेसेस से पहले से सिलेक्टेड होंगे, अगर ना सिलेक्टेड हो देन आप ये सेंटर वाले फेसेस सेलेक्ट कर लीजिएगा सारे। अब वो आप कर लीजिएगा अपने हिसाब से, आपको ऑल्ट दबाकर यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो पूरा फेस सेलेक्ट हो जाएगा। सो इस तरह से कर लीजिएगा सिलेक्ट एंड असाइन कर देंगे हम न्यू मटेरियल को। हम न्यू मटेरियल असाइन करने के बाद इसको हम डार्क मटेरियल देने वाले, एकदम ब्लैक या फिर हल्का सा ब्लैक। एंड ये हमारा बन चुका है। अब इसको हम सिलेक्ट करते हैं, इस पर न्यू मटेरियल अप्लाई करते हैं। इसका मटेरियल भी हम डार्क रखेंगे कुछ इस तरह से, एकदम डार्क नहीं रहेगा, बाकी डार्क रहेगा। देन इसके बाद हम क्या करते हैं, अपने जो हमने लैम्प यहाँ पर लाइट्स बनाई थी इनको मटेरियल दे देते हैं। तो फिर से हम इस पर पहले तो न्यू पर क्लिक करते हैं, देन एक और स्लॉट स्लॉट बना लेते हैं। अब मैं एडिट मोड में जाऊंगा, इसके सेंटर में जो फेस है उसे सेलेक्ट कीजिएगा, न्यू वाला जो हमने स्लॉट बनाया उसे असाइन कर दीजिएगा एंड न्यू इस पर मटेरियल असाइन कर दीजिएगा। यहाँ पर आप सरफेस में एमिशन शेडर सर्च कीजिएगा एंड आप ये देख सकते हैं ऊपर की तरफ इसे सेलेक्ट कर दीजिए। सो ये बाकी सब में भी इस तरह से अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पर आप ऊपर का जो हमारा मटेरियल है कोई भी आप अच्छे से चूज़ कर सकते हैं। मैंने प्लास्टिक बनाना है तो बेसिकली इसकी रफनेस थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ, प्लास्टिक जैसा ही लगने वाला है, थोड़ा सा डार्क कर देना, थोड़ा अच्छा लगेगा। एंड दैट्स इट दोस्तों, ये हमारा हो चुका है। बाकी मैं इसके जो एमिशन शेडर है इसमें थोड़ा सा क्रीमी कलर दूंगा, हल्का सा क्रीमी कलर। एंड यहाँ से स्ट्रेंथ थोड़ी सी हम थ्री पर रख देते हैं। देन इसके बाद हम अपने जो पीछे हमने ग्लासेस बनाए थे इनको सिलेक्ट करते हैं। इनको सिलेक्ट करने के बाद एडिट मोड में आता हूँ। पहले तो मैं पहले तो एक काम कीजिए, यहाँ पर आप दो मटेरियल्स बना लीजिए। एडिट मोड में आइए, इसके अंदर के जितने भी फेसेस उन सबको सिलेक्ट कीजिए, एक मटेरियल पर असाइन कर दीजिए। देन कंट्रोल आई प्रेस कीजिए एंड दूसरे मटेरियल पर आइए एंड उसे असाइन कर दीजिए। एंड उस पर न्यू क्लिक कर कर इसको मैं मेटेलिक कलर बनाऊंगा, कुछ नहीं आने वाला मैं ज़्यादा। एंड थोड़ी सी रफनेस कम कर देंगे इसकी।
इस तरह से इन्हें हमने इसे मेटलिक कलर बना दिया। अब हमने जो बीच में फेसेस को नया मटेरियल दिया था उसको जाएंगे, इस पर न्यू मटेरियल अप्लाई करेंगे एंड यहाँ से फिर से एक एमिशन शेडर चूज़ करेंगे। जो कोई मटेरियल आपने यहाँ पर अप्लाई किया है, आई मीन क्रीमी कलर, उसका आप यहाँ से हेक्स कोड कॉपी कर लीजिएगा। यहाँ पर आकर इसमें, इसमें यहाँ पर हेक्स कोड आप वो पेस्ट कर दीजिए एंड अप्लाई कर दीजिए एंड इन्हें क्रीमी कलर मिल चुका है। एंड सो दोस्तों इसको मैंने यहाँ पर एक नया नाम दे दिया एमिशन एंड इसको मैं सिंपली मेटल नाम दे दे रहा हूँ क्योंकि अब हम इन्हें यहाँ पर भी यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ पर आता हूँ, फिर से मैं न्यू मटेरियल अप्लाई करता हूँ, एक और न्यू मटेरियल बनाता हूँ, एडिट मोड में आता हूँ, अंदर के फेसेस से इन्हें एक नया मटेरियल असाइन कर देते हैं, ऊपर वाले पर सिलेक्ट करते हैं जो कि बाकियों पर अभी साइंड है। यहाँ पर इस लिस्ट में हम मेटल को सर्च करेंगे एंड ये मेटल मिल चुका है, हम इसे अप्लाई कर देंगे यहाँ पर। सो मेटल इनको अपने आप मिल जाएगा। देन नीचे वाले में आएंगे, यहाँ पर इस लिस्ट को खोलेंगे एंड एमिशन इस पर अप्लाई कर देंगे एंड इन लोगों को हमने एमिशन जो कलर था वो भी दे दिया। देन ये सामने की जो वॉल थी इसे मैं ब्लैक रखने वाला हूँ और कुछ ज़्यादा इसमें नहीं रहेगा, बेसिकली ब्लैक रहेगी कुछ इस तरह से, थोड़ी सी डार्क। देन उसके बाद हमने यहाँ पर जो अलग से यहाँ पर कंपार्टमेंट्स बनाए थे इन्हें सेलेक्ट कीजिए आप, इनमें फिर दो यहाँ पर अप्लाई कर दीजिए आप, आई मीन दो स्लॉट्स बना लीजिए। एडिट मोड में आइए, अंदर का जो फेस है उसे सेलेक्ट कीजिए आप एंड उस पर हम एमिशन शेडर अप्लाई करेंगे तो नया वाला जो मटेरियल उसमें बनाते हैं हम। एंड यहाँ पर फिर हम ये एमिशन इसी को सिलेक्ट कर ले रहे हैं एंड ये बाकी जो बाहर का है इसे आप डार्क कलर दे सकते हैं, जो आपको मन चाहे वो दे दीजिएगा आप। एंड इसे भी एक काम करते हैं हम, ये मटेरियल जो है इसको हम इधर कॉपी कर लेंगे। सिंपली हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमने बनाया नहीं, मैंने यहाँ पर बनाना था मुझे। सो यहाँ पर भी अगर आपने बनाया होगा तो सेम वही कलर दे दीजिएगा आप। एंड मैं सोच रहा हूँ दोस्तों इसमें भी वही कलर दे सकते हैं, बट ओके इन पर नहीं दे रहे हैं हम, इसमें अच्छा नहीं लगेगा। सो बेसिकली इसमें हम न्यू मटेरियल बनाते हैं दो, एक अंदर का रहेगा, सो अंदर वाले असाइन कर देते हैं एंड उसे मैं हल्का सा डार्क, डार्क ग्रीनिश कलर दूंगा कुछ इस तरह से। एंड बाहर का जो है हल्का सा ब्लैक रख देते हैं हम। एंड ये हो चुका है इसका हमारा दोस्तों। अब अगला क्या है बचा हमारा जो मेन नीचे के लाइट्स हैं, इन्हें भी मैं, मुझे उम्मीद है आप इनको कलर दे देंगे जिस तरह से हमने ऊपर को दिया तो वो दे दीजिएगा। अब हमारा काम बचता है दोस्तों अलग से जो टेक्सचर लाकर लगाने थे वो करना। सो मैं कुछ लिंक अगर दे सका, दे सकूँगा तो दे दूँगा आपको, बाकी आप ढूंढ लीजिएगा, कंक्रीट टेक्सचर आपको मिल जाएंगे कुछ वेबसाइट्स के, मैं मेंशन कर दूंगा वहाँ से। सो यहाँ से हम आएंगे शेडर एडिटर में एंड यहाँ पर एक इसके लिए न्यू अप्लाई करेंगे यहाँ से मटेरियल। देन यहाँ पर इसे सेलेक्ट कीजिएगा, कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस टी कीजिएगा एंड इस तरह से एक जो है हमारी इन्वेंट जो डायरेक्टरी खुल जाएगी। अगर ये आपके में नहीं खुल रही देन अभी ऊपर एक वीडियो आ रहा होगा उसे जाकर देख लीजिए एंड देन उसके बाद आपकी इस तरह से डायरेक्टरी खुल जाएगी। देन आपको सीधा सिंपली आपको जो है टेक्सचर्स लोकेट करना है एंड मुझे लोकेट कर लेने दीजिए एंड देन मैं आपको बताता हूँ अप्लाई कर कर सीधा। सो ये मैंने टेक्सचर लोकेट कर लीजिए कर लिए, इन सबको मैं सेलेक्ट करूँगा कुछ इस तरह से एंड प्रिंसिपल टेक्सचर सेटअप करूँगा।
एंड ये देख सकते हैं इस पर टेक्सचर अप्लाई हो चुका है। बाकी ये भी अच्छे से नहीं दिख रहा है क्योंकि हमारा जो इमेज टेक्सचर है वो नहीं आया है। I don't know क्यों नहीं आया, तो मैं क्या करूँगा, इसे सेलेक्ट करूँगा, डुप्लीकेट करूँगा, इस तरह से ऊपर प्लेस करूँगा एंड यहाँ पर ओपन करूँगा मैं। एंड ये वही हमारे जो पहले हमने सेलेक्ट किया होगा वही टेक्सचर खुलेगा। यहाँ से इस कॉन्क्रीट को सिलेक्ट करता हूँ मैं यहाँ से डबल क्लिक करके। देन इस नोड को हम कलर वाली नोड को इस कलर वाली नोड से कनेक्ट कर देते हैं। एंड ये देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर अप्लाई हो चुका है। बाकी ये इतना अच्छा नहीं लग रहा होगा अभी। तो अभी आपको करना पड़ेगा अगला काम, आपको एडिट मोड में आना पड़ेगा, ए प्रेस कर कर सबको सिलेक्ट करना पड़ेगा, यू प्रेस करना पड़ेगा एंड अनरैप करना पड़ेगा। एंड ये अपने आप अनरैप हो जाएगा। अब इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आइए आप स्केल में एंड इन दोनों को सिलेक्ट कीजिए एंड वो जिस तरह से आप इसकी साइज़ सेट कर सकते हैं। बाकी मुझे इसका जो नोड है ये वाला, इस नोड को इससे कनेक्ट करना पड़ेगा। एंड अभी इसके बाद हम जो है यहाँ से इसकी जो भी आपको साइज़ रखना है वो अपने हिसाब से रख सकते हैं। अच्छा खासा आपको जो मतलब थोड़ा सा स्मॉल ही कर देंगे हम, ये बहुत ज़्यादा है। सो ये ठीक है दोस्तों, ये हमने इसको जो है कॉन्क्रीट टेक्सचर अप्लाई कर दिया। अब इसी तरह से आप जो आपने इस पर किया है, अभी क्या कीजिएगा, इन दोनों को सिलेक्ट कीजिएगा, इसे भी सिलेक्ट कीजिएगा, इस वाली वॉल को हमारी, एंड इसे मैं डिलीट हटा देता हूँ। एंड देन इसको सिलेक्ट कीजिएगा finally, and then control L कर कर लिंक मटेरियल पर क्लिक कीजिएगा एंड इन सबको अपने आप टेक्सचर मिल जाएगा। देन हमारा जो ऊपर का ये मेन कंपार्टमेंट है, इसे आप हल्का सा ब्राउनिश या फिर क्रीमिश कलर दे सकते हैं अपने हिसाब से। हल्का दीजिएगा, ज़्यादा देंगे तो मतलब ज़्यादा डार्क करेंगे तो उतना अच्छा नहीं लगेगा। एंड ये हमने इसको हल्का सा क्रीमिश कलर दे दिया। देन हमने यहाँ पर एक जो है मिरर का रीलिंग बनाया था, इसको भी हम कलर दे देता हूँ, मैं बता दूँ आपको करना पड़ेगा। दो यहाँ पर फिर से आप स्लॉट्स बना लीजिए, एक में रहेगा हमारा मेन मिरर का एक एंड एक में रहेगा ब्लैक। तो मिरर वाले में पहला मटेरियल को मिरर का रखते हैं। यहाँ पर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा, आपको मिलेगा आई क्यू आर, इसको पहले तो वन पॉइंट ज़ीरो वन सेट कर दीजिए। देन मिलेगा ट्रांसमिशन, इसको पूरा वन कर दीजिए। एंड इसके बाद आप थोड़ी सी यहाँ से रफनेस कम कर दीजिए। एंड ये हमारा ग्लास बन चुका है, अभी रेंडर करेंगे तो अच्छा लगेगा। देन आपको एडिट मोड में आना है, ऊपर का जो हमने अलग से बनाया था थिकनेस स्ट्रक्चर उसे सेलेक्ट कीजिए पूरा। देन नए वाले स्लॉट में आइए, असाइन कीजिए, एक कुछ इस तरह से वाइट हो जाएगा। इसे आप डार्क कलर दे दीजिए, फिर कोई भी आपने पहले डार्क कलर बना रखा होगा वो आप दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो बेसिकली कॉपर वाला तियाना बनाया था हमने वो इसे अप्लाई कर दिया। अब इसी तरह से जिस तरह से हमने इसे टेक्सचर अप्लाई किया कॉन्क्रीट का, इस तरह से आपको यहाँ पर ऊपर का जो फेस है इसमें एक नया टेक्सचर बनाना है। सबसे पहले तो इसे सेलेक्ट कर कर यहाँ पर नया स्लॉट बनाना है, एडिट मोड में आना है, ऊपर का फेस सेलेक्ट करना है एंड इसे असाइन करना है। एंड देन यहाँ पर वुडन टेक्सचर अप्लाई करना है। जिस तरह से हमने इन्हें कॉन्क्रीट का टेक्सचर अप्लाई किया, इस तरह से आप वुडन टेक्सचर अप्लाई कीजिएगा। देन नीचे का हमारा जो बेस है इसे भी आप अच्छे कोई भी कॉन्क्रीट का टेक्सचर अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसके साथ हमारी जो है टेक्सचरिंग का काम पूरा होता है। लाइटिंग का काम आता है दोस्तों, लाइटिंग का मैं छोटा सा बता देता हूँ आपको, उसी को रिपीट करना है पूरा। तो अगर आपको नाइट सीन बनाना है, मैंने भी नाइट सीन बनाया है, तो उसके लिए बेसिकली मैं पहले ऑब्जेक्ट मोड में आता हूँ। देन यहाँ पर अपन राइट क्लिक करके अपना कर्सर लाते हैं, शिफ्ट दबाकर राइट क्लिक करके यहाँ पर एक लाइट हम लगाएंगे एरिया लैंप। एरियल लैंप को हम थोड़ा सा रोटेट करेंगे कुछ इस तरह से एंड इसे हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करेंगे। देन यहाँ से आप इसकी स्ट्रेंथ बढ़ा दीजिएगा अपने हिसाब से, हंड्रेड या फिर जितना आपको लगेगा। मैं बेसिकली इसके साथ टेस्ट करूँगा, मैं अपना रेंडर इंजन साइकिल्स को सेट कर रहा हूँ। अभी मैं इसको रेंडर करके देखने वाला हूँ। डिनोइजिंग में स्टार्ट कर देता हूँ, ओपन इमेज डिनोइजर, जिसको मैं थर्टी टू पर रेंडर करूँगा। एंड यहाँ पर मैं ट्वेंटी सेट कर रहा हूँ ताकि थोड़ा जल्दी रेंडर हो। एंड इसे हम एक बार रेंडर करके देख ले रहे हैं।
सो मैंने यहाँ पर अपने एरियल लैम्प की 500 वाट रखी रखी स्ट्रेंथ एंड ये कुछ इस तरह से सीन आ रहा है। इसको मैं थोड़ा सा कलर पिंकिश करने वाला हूँ तो ये ज़्यादा अच्छा लगेगा। आई मीन ब्लूइश कलर थोड़ा और मैं चेंज करके देखता हूँ लाइक मैंने बहुत ज़्यादा कर दिया, मैं लाइट ब्लू के साथ जाऊँगा। एंड ये कलर देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। बाकी ये हमने लैम्प कर दिया। अब अगला क्या काम करना है आपको? ठीक है, इसके साथ इसको छोड़ दीजिएगा। अब आगे अपने आपने जहाँ जहाँ ये लाइट्स लगाए हैं इनको आइसोलेट कर लीजिए आप स्लैश दबाकर नंबर पैड पर। देन आप क्या कीजिए, यहाँ आपने जहाँ जहाँ इनको लगाया है वहाँ पर आपको पहले तो अपना थ्री डी कर्सर ले आइए यहाँ पर, राइट शिफ्ट दबाकर राइट क्लिक करके शिफ्ट ए प्रेस कीजिए एंड यहाँ से लाइट में एक स्पॉट लेकर आइए। ये स्पॉट ले आया, इनको आपको रिपीट करना है। आई मीन जितने आपने यहाँ पर लैम्प ये वाले लाइट्स लगाए उतने टाइम इनको रिपीट कर लीजिए, हर एक के नीचे लगा दीजिए एंड इसकी पावर अपने हिसाब से रख दीजिएगा ताकि आप जितना आपको लगे उतना रख दीजिएगा। तो आप जो भी इमेज देख रहे हैं इस तरह की आप लाइटिंग कर पाएंगे। एंड इसी के साथ दोस्तों ये सीरीज़ कंप्लीट होती है। इसके बाद आपको जो कुछ भी अपनी तरफ से क्रिएटिवली आपको करना है वो कर सकते हैं आप। एंड मुझे बताइए अगर आप करते हैं कुछ तो Instagram पर डीएम करके बताइए या फिर मुझे टैग कीजिए। आप डिस्कॉर्ड पर मुझसे जुड़ सकते हैं, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए तो मुझसे पूछ सकते हैं। आप, अपने आप चाहे तो मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। एंड दोस्तों इसी के साथ इस सीरीज़ को ख़त्म करते हैं, मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। अभी वीडियो फ्रिक्वेंसी थोड़ी कम हो जाएगी क्योंकि दोस्तों अभी थोड़ा सा मेरे पर वर्कलोड बढ़ गया है, थोड़ा कम टाइम दे पाऊँगा। बाकी दोस्तों कोशिश करूँगा अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाने का। एंड इसी के साथ इस वीडियो को ख़त्म करते हैं, मिलता हूँ अगली वीडियो में। तक keep watching and keep learning.